Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूं, देखिए एक ऐसा स्टॉक TATA GROUP का, और TATA GROUP आपको पता ही है कितना भरोसेमंद ग्रुप है। एयर इंडिया टाटा के पास, again back to Tatas, back to Tatas मैं इसीलिए कह रहा हूं, आपको पता ही होगा, अब तक आपने सुन ही लिया होगा कि कैसे टाटा के पास यहां पे एयर इंडिया जा रही है। और मुझे ये सुन के काफी अच्छा लगा कि सरकार ने एयर इंडिया अपने हाथ से दूर कर दी। क्यों? क्योंकि आने वाले टाइम पे जैसे अभी जेट एयरवेज के हालात बने, किंगफिशर के हालात बने, जिस तरीके से उधारी में और ऑपरेशन प्रॉपर नहीं होने के कारण पैसा खत्म हो रहा था, उधार बढ़ता जा रहा था, तो वो भी उसी तरीके से उनके जो एम्प्लॉयज हैं उनके हालात भी होते। तो वही चीज है, पहले ही सारी चीजें सेट कर ली गई, सरकार को पैसा भी मिल गया और एयर इंडिया वापस चली गई बिल्कुल भरोसेमंद TATA GROUP के पास। तो टाटा के, लेकिन आज मैं एयर इंडिया के लिए नहीं, एक और स्टॉक आपके लिए लेके आया हूं जिसको आप देखते ही खरीद लोगे, बोलोगे वाओ ये अपॉर्चुनिटी तो बिल्कुल लो रिस्क अपॉर्चुनिटी है। मैं हमेशा बात करता हूं लो रिस्क अपॉर्चुनिटी की। लो रिस्क क्यों, इस बात को याद रखें। सबसे पहले जब आप अपने गोल को समझते हो तो डेफिनेटली रिस्क मैनेजमेंट के या फिर एंट्री के एक्शंस जो है वो सारी चीजें all depends on your goal. What is your goal, इसके ऊपर फोकस करें, इसके ऊपर मैं कहूंगा गहन अध्ययन और चिंतन करें, तभी आपको पता लगेगा कि भाई गोल क्या है। जब एक बार गोल क्लियर हो गया तो फिर एंट्री, एग्जिट, रिस्क मैनेजमेंट उसी गोल के ऊपर ही आपके डिसाइड होंगे। और इसके ऊपर एक बहुत बेहतरीन वीडियो हमने क्रिएट किया, आप मेंबरशिप सीरीज में जाके उसको भी देख सकते हो। सीधे आपको लेके चलते हैं स्टॉक की तरफ, इंडियन होटल्स कंपनी लिमिटेड। हम इस स्टॉक की बात नहीं कर रहे, लेकिन ये स्टॉक जरा सोचिए ये कंपनी किसकी है, टाटा की है। बट आज हम जिस स्टॉक की बात कर रहे हैं वो है TAJ GVK hotels and resorts limited. देखिए पिछले एक डेढ़ साल के अंदर आपने देखा होगा बहुत जबरदस्त तरीके से रैलीज अलग-अलग सेक्टर में देखने को मिली, लेकिन मुझे अभी पिछले दो तीन महीनों से होटल सेक्टर में लगा कि हाँ अब इसकी बारी है, और मैंने आपके लिए बहुत बेहतरीन वीडियोज इसके लिए क्रिएट किए हैं। और आप देख सकते हो ये, आ, सितंबर 20 का वीडियो है। इससे पहले हमने आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था, वो अगस्त 6 में किया था कि होटल स्टॉक्स जो है वहां पे बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी बन सकती है, उनको आप देखिए, उनको आप समझिए। इवन लेमन ट्री होटल के बारे में अगस्त 6 में हमने क्लियर कट आपको बताया था कि भाई कैसे लेमन ट्री जो है 44-45 का लेवल अगर क्रॉस यहाँ पे करता है तो बहुत बेहतरीन रैली यहाँ पे आपको देखने को मिल सकती है। और लेमन ट्री को अगर मैं दिखाऊं आपको तो देखिए क्या रैली आई भाई, अमेजिंग। अब इस चार्ट को अगर आप लेमन ट्री का देखते हो, देखिए ये लेवल हमारा था कि ये एरिया ब्रेकआउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देखिए जरा। और अगर ब्रेकआउट के बारे में थोड़ा कुछ सीखना हो इस लेवल के बारे में तो लेमन ट्री आपको बताएगा। और हमेशा याद रखें ब्रेकआउट, ये देखिए ब्रेकआउट के अलावा भी बहुत इंपॉर्टेंट किस तरीके से चीजें रिजॉल्व हो रही है, that is again a very important part. मेरे लिए एक बहुत बेहतरीन सेटअप ये रहता है। देखिए एकदम जबरदस्त रैली, फिर वापस आता है ये डाउन इस साइड में, फिर इस एरिया में कंसोलिडेशन, पहला ब्रेकआउट, फिर इस एरिया में कंसोलिडेशन, दूसरा ब्रेकआउट। अब देखिए आप कहोगे वाह यार क्या बेहतरीन लेमन ट्री होटल्स ने तेजी, और हमने इसके बारे में काफी डिटेल में अगस्त 6 को ही आपको बताया था कि भाई कौन सा इंपॉर्टेंट आपका एरिया है, area of interest, point of interest कौन सा है, उस वीडियो को जरूर देखें। लेकिन आज हम लेमन ट्री की बात भी नहीं कर रहे, आज हम बात करने वाले किसकी, TAJ GVK hotels and resorts की। क्या आपको पता है इस कंपनी का मालिक कौन है? हमने जो बात करी यहाँ पे किसकी बात करी, आप सोचोगे यार हमने तो बात करी थी टाटा की, टाटा के स्टॉक की। जरा प्रमोटर में जाइए, देखिए थोड़ा सा, थोड़ा सा मैं कहूँगा मेहनत आपको करनी पड़ेगी। आपको ये सारी चीजें, ये सारा डेटा जो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ आप भी खुद देख सकते हो, इंटरनेट पे सब कुछ अवेलेबल है। कल को कोई आपको ये ना कहे, बेवकूफ ना बना देते कि भैया ये चीज ऐसी है वैसी है। आजकल थोड़ा सा आपको प्रोएक्टिव होना पड़ेगा, चीजें समझनी पड़ेगी, तो आप एक बहुत बड़े, बहुत बड़े मैं कहूँगा फ्रॉड से, स्कैम से बच पाओगे। सब कुछ अवेलेबल है, दिस इज इंफॉर्मेशन एज। कहीं कोई देखिए, कहीं कोई ये ना कह दे कि ये चीज ऐसी है ऐसी है, this is information age, you need to understand this. Information technology कहां से कहां जा रही है, और अगर आप अभी भी इंफॉर्मेशन से को फिल्टर नहीं, देखिए अभी एक और इंपॉर्टेंट बात, there is too much information to confuse you also. This is again a very, मैं कहूंगा very confusing part, too much information again. But इसीलिए ये इंफॉर्मेशन एज है, थोड़ा सा आपको अवेयर होना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको प्रोएक्टिव होना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको अपना माइंड लगाना पड़ेगा, ये सारी चीजें। अब TAJ GVK होटल में क्या है देखिए, अगर आप देखोगे ये किसकी है, 25% की हिस्सेदारी इंडियन होटल्स की है। इंडियन होटल्स किसकी है? अरे इंडियन होटल्स टाटा की है। अब आप कहोगे वाह यार, मतलब कैसे रिलेशन है, how the relation. TAJ GVK Indian hotel, Indian hotel Tata, Indian hotel देखिए Tata sons private limited 38% की हिस्सेदारी, tata investment, टाटा केमिकल। और देखिए आप कहोगे यार ये तो बहुत ही बढ़िया चीज है। देखिए मतलब मेजर 25% की हिस्सेदारी बहुत बड़ी हिस्सेदारी होती है। और ताज का के ऊपर देखिए आ, किसका, इंडियन होटल का हाथ, और इंडियन होटल आप अगर आप देखो तो बहुत टॉप की कंपनी होटल सेगमेंट में आती है। तो आप समझ जरूर गए होंगे, रिश्ता समझ गए होंगे कैसा है। लेकिन ये स्टॉक हमारे पास क्यों आया? ये स्टॉक आज ही नहीं, ये स्टॉक हमारे पास अगस्त के टाइम फ्रेम पर जब हमने वीडियो क्रिएट किया था तब भी ये आया था। क्यों आया था? उसका कारण था ये सारी चीजें। ये देखिए जिस तरीके से सिचुएशन बन रही थी, लेकिन ये करेक्शन थोड़ा और नीचे गया। उसके बाद अब मुझे जो लग रहा है, मुझे जो लग रहा है, ऑल्दो मैं इसको अगस्त से ट्रैक कर रहा हूं, लेकिन जो चीजें पॉजिटिव, जैसे मैंने आपको कहा, वो पॉजिटिव क्यों दिख रही है? अगर आप इसके मंथली टाइम फ्रेम को देखो, 2018, ये देखिए 2019, 2020, just see the low areas, देख रहे हो आप इस पार्ट को, आप कहोगे हाँ यार चीजें तो बदलती हुई दिख रही है। Now just see the high areas, Things are changing. आपको लग रहा है कि नहीं लग रहा है चेंजिंग? बाकी सब छोड़ दो, साइड रखो, सी द वॉल्यूम। क्या आपको दिख रहा है कि स्मार्ट मनी पंप हो रही है? मैं आपको ये नहीं कहूँगा ये स्टॉक भाग जाएगा, कहीं भी जाएगा। Just understand the logic, just understand the process, just understand the flow of smart money. What is this called? It is called order flow. और जब आप ऑर्डर फ्लो को समझते हो, मतलब you are understanding the direction. Understand this, you are understanding the direction. अब डायरेक्शन को देखिए, अब अगर मैं मंथली टाइम फ्रेम से देखूँ तो the things are changing, but अगर डीप रिस्क की बात की जाए तो these are your, अगर मंथली के हिसाब से, because monthly is a big big time frame, यहाँ पे आपको कई बार कई महीने तक का कंसोलिडेशन का भी इंतजार करना पड़ सकता है अगर आप monthly means long term investment, understand this. अगर अभी के टाइम फ्रेम पे आप देखोगे तो, अ, मूविंग एवरेज से स्टॉक इस एरिया में बहुत दूर पे खड़े होंगे, क्या आप उसमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए जाओगे? मैं कहूँगा भाई, मैं अपनी बता रहा हूँ, बिल्कुल नहीं। वो मेरे मंथली के लायक नहीं है, मंथली इन्वेस्टमेंट के लायक नहीं है। वो होंगे तो छोटे टाइम फ्रेम वाइज मुझे बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी देंगे, लेकिन नॉट फॉर मंथली। मंथली के हिसाब से जब सिचुएशन देखी जाती है तो यहाँ पे ये बेस, बेस के एरिया पे जहाँ से आप मल्टी बैगर्स निकाल सकते हो। आपने देखा होगा हमने बहुत सारी वीडियोस क्रिएट की, बालाजी अमाइंस जैसे स्टॉक्स को हमने देखा था किस तरीके से चीजें रिजॉल्व हो रही हैं। ऐसे ऐसे स्टॉक्स जो मल्टी बैगर रिटर्न, आप देखिए पुरानी वीडियोस, ट्राइडेंट की सीरीज जब हम 6 से 7 रुपीज से उसको ट्रैक कर रहे थे, आज वो 30-35 रुपए के लेवल पे अवेलेबल है। अगर आप देखोगे ये ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक को अगर आप देखोगे 137 के लेवल से हमने स्टार्टिंग उसकी करी थी, आज की डेट में बहुत सारी करेक्शन आई, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज इन बिटवीन दी उसने, आज वो 500 के लेवल को टच कर चुका है, जो टारगेट था सेट 5 गुना, वो भी 6-7 महीनों के अंदर। नाउ जस्ट सी दिस। अब आप कहोगे क्या टारगेट ले, भाई प्रोसेस को समझिए, उस प्रोसेस के बीच में जितनी अपॉर्चुनिटीज आपके पास आएँगी उनको आप ग्रैब कर सकते हो। अब 250-260 तक का एरिया, कैसी अपॉर्चुनिटीज आएँगी, just understand the fractal nature of market and you know. अगर आप रेगुलर व्यूअर हो, अगर आप रेगुलरली नहीं देखते, मैं आपको कहूँगा भाई सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। रेगुलर वीडियोस में आपको बहुत सारे एग्जांपल्स मिलते हैं और अलग-अलग तरीके की जो है, क्योंकि हर स्टॉक में कुछ अलग होता है, कुछ डिफरेंट होता है और प्रोसेस एक ही है, लेकिन कोई ब्रेकआउट के लिए तैयार होता है, कोई स्विंग स्टार्ट हो रही होती है, किसी और टाइम फ्रेम में होती है, तो सारे एग्जाम्पल्स आपको मिलते हैं लर्निंग के लिए। Now fractal nature of market, ये क्या कहती है हमको भाई, ये इंपल्स बनी, correction, impulse, correction, impulse, correction, and हमको क्या करना है छोटे टाइम फ्रेम पे, we need to just look these point of interest, these area of interest areas. उसके बाद ये अपॉर्चुनिटी आपको मिलती रहेंगी। आपको यार वाह बहुत ही बढ़िया, ये जो है ये कॉन्सेप्ट्स जो है आपको लगेगा ये प्राइस एक्शन के बेसिक के कॉन्सेप्ट्स हैं। अगर आप देखोगे अभी आरएसआई पे देखेंगे, देखिए आरएसआई पे सिचुएशन देखिए कैसी बन रही है। वाह, बिल्कुल जबरदस्त वाली मैं कहूँगा। कैसे ये बेस बना रहा है, मंथली टाइम फ्रेम की हम बात कर रहे हैं, अभी बेस बना रहा है और अब चीजें जो है बदलती हुई मुझे दिख रही है आरएसआई पर। जो रेंज बनी हुई थी वो रेंज का ब्रेकआउट आरएसआई पर हो रहा है और जस्ट सीधा कंसोलिडेशन। तो आने वाले महीनों में मैं एक्सपेक्ट करूँगा, मेरी अपनी एक्सपेक्टेशन यहाँ पे 240 से 250 की इसकी होगी, लेकिन विद इन दैट एक्सपेक्टेशन हमें वो जो है अपॉर्चुनिटी छोटे टाइम फ्रेम वाइज मिल सकती है। Again risk management is the key, understand the things from the risk management perspective. आप देखो, अब आप आए हम आए हम छोटे टाइम फ्रेम में, लेकिन एक चीज मुझे छोटे टाइम फ्रेम में जो चाहिए, जैसे कि वीकली में, वीकली में मुझे अच्छा लगा ये वॉल्यूम, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ये वॉल्यूम, लेकिन मुझे एक चीज और चाहिए, और वो चाहिए ये जैसे ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेट कर रहा है, जैसे हमने अभी लेमन ट्री की बात करी, अच्छी बात है, अगले वीक भी अगर थोड़ा सा हॉल्ट मिल जाए तो फिर मजा ही कुछ और, और आ जाए। देखिए अगर अगला वीक अगर हॉल्ट सिचुएशन मिल जाए ना यहाँ पे, जो कि आरएसआई को अराउंड थोड़ा सा एक करेक्शन दे दे, थोड़ा सा कूल ऑफ कर दे, तो मजा आ जाए। ऑल दो सेंटर लाइन से ऊपर आके ये चीजें हो रही है, तो ऑलरेडी ये करेक्शन भी सेंटर लाइन से ऊपर एमएसीडी पे है, तो अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। जस्ट अंडरस्टैंड दिस। इसके बाद इस कहाँ जाएगा ये, इसके बाद धीरे धीरे करके ये, ये जितने भी लिक्विडिटी के एरिया हैं, वो now you will ask what is liquidity. Liquidity in areas को मैं कहता हूँ कि जहाँ पे आप देखोगे कि लोग तैयार बैठे होंगे अपने कुछ ना कुछ एक्शंस को लेने के लिए, इन धीरे धीरे लिक्विडिटी पे इनको ग्रैब करके छोटी छोटी करेक्शन यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अब आगे और चलेंगे देखिए और समझने की कोशिश करेंगे, डेली टाइम फ्रेम पे हम रहेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे। देखिए डेली टाइम फ्रेम पे what is positive here, again the big positive thing is हम 200 SMA डेली से ऊपर हैं, और जैसे कि मैं आपको कह रहा था कि नेक्स्ट वीक का अगर थोड़ा सा करेक्शन आ जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है। तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो एरिया रहता है वो 156, 150 की ये range, that is going to be the very important area. जब आप इंतजार करोगे ये पार हो यहाँ पे, तो तसल्ली से ये ताज जीबी के होटल जरूर है, लेकिन ये होटल है इंडियन होटल कंपनी का, जो कि है टाटा का। तो टाटा का ये हिडन स्टॉक रडार में रखना, किस तरीके से आई थी लेमन ट्री की रैली याद रखना, ये ब्रेकआउट हुआ था, बड़ा धमाका। और अगर आपको ये सारी चीजें फिर से देखनी है तो हमारे इस पुराने वीडियो को जरूर देखना, जो कि हमने अगस्त सिक्स को आपके लिए क्रिएट किया था। यहाँ पे ताज जीबी के बारे में भी डिटेल में बताया गया था। एंड वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। मैं यही कहूंगा आपसे, सीखते रहिए, सिखाते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, रिस्क मैनेजमेंट के बारे में अपने सराउंडिंग्स में अवेयरनेस स्प्रेड करते रहें, एजुकेशन स्प्रेड करते रहें। And thank you, thank you for watching the video.